सत्तर साल पहले देश से विलुप्त हो चुके चीतों को लेकर अब इंतजार खत्म हो गया है। देश की जमीन पर जल्द ही फिर से यह फर्राटे भरते दिखेंगे। भारत और नामीबिया के बीच बुधवार को करार हुआ, जिसके तहत नामीबिया भारत को आठ चीते देगा। यह नामीबिया की ओर से भारत को उपहार है। इनमें से चार नर और चार मादा चीते होंगे। इन चीतों को अगस्त में ही लाने की तैयारी है। इसके साथ ही दक्षिण अफ्रीका से भी चीतों को लाने की तैयारी है। दोनों देशों के बीच अंतिम दौर की बातचीत भी चल रही है। वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के मुताबिक चीतों को लेकर नामीबिया के साथ हुए अंतर्राष्ट्रीय करार एवं वन एवं पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव और नामीबिया की उपराष्ट्रपति सुश्री नांगोलो मुम्बा ने हस्ताक्षर किए हैं। साथ ही दोनों देशों ने वन्य जीवों के संरक्षण को लेकर अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया है। दुनिया में चीता या फिर इस श्रेणी के दूसरे वन्य जीवों को एक देश से दूसरे देश में बसाने का संभवतः यह पहला मामला है। यही वजह है कि दुनिया भर के वन्य जीव विशेषज्ञों को भी इस पूरे प्रोजेक्ट पर निगाहें टिकी हुई हैं। फिलहाल नामीबिया से आने वाले इन सभी आठ चीतों को Madhya Pradesh के कूनो पालपुर अभ्यारण्य में रखा जाएगा, जहां इसके संरक्षण के लिए पूरी तैयारियां हो चुकी हैं। नामीबिया के विशेषज्ञों का दल भी सारी तैयारियों को देख चुका है। इसके साथ ही पूरे प्रोजेक्ट को देख रहे NTCA national tiger conservation authority के वरिष्ठ अधिकारियों की माने तो चीते को लाने से जुड़ी सारी तैयारी और औपचारिकताएं पूरी हो चुकी हैं। अगस्त में ही इन्हें लाने की तैयारी चल रही है। सब कुछ ठीक रहा तो अगस्त महीने में नामीबिया से इन्हें लिफ्ट किया जाएगा। चीतों को लाने के लिए एक खास चार्टर प्लेन की बुकिंग भी कराई जा रही है। इसमें वन्य जीव विशेषज्ञों और डॉक्टरों की एक टीम भी रहेगी। इनकी हवाई यात्रा करीब साढ़े आठ से नौ घंटे के बीच की होगी। चीता प्रोजेक्ट के तहत अगले पाँच सालों में 30 से 40 चीते लाए जाएंगे। इसके लिए देश में कूनो पालपुर के अतिरिक्त दूसरे ठिकानों को तैयार करने का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही चीतों के देश में आगमन के लिए कार्यक्रम को भव्य बनाने की भी तैयारी है। नामीबिया से आने के बाद 30 दिन तक ये चीते क्वारंटाइन रहेंगे। प्रोजेक्ट पर काम कर रहे अधिकारियों के मुताबिक नामीबिया से आने वाले चीतों को 30 दिन तक क्वारंटाइन रखा जाएगा। इसके बाद इन्हें धीरे धीरे बड़े बाड़ों में शिफ्ट किया जाएगा। बाद में ही खुले में भी इन्हें छोड़ा जाएगा। इन चीतों को कॉलर आईडी से भी लेस किया जाएगा ताकि इनके मूवमेंट का पता चल सके। इनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए पूरे क्षेत्र को हाई टेक कैमरों से भी लेस किया जाएगा और सुरक्षा का पहरा भी कड़ा होगा। TIME8 Madhya Pradesh के लिए भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
सत्तर साल पहले देश से विलुप्त हो चुके चीतों को लेकर अब इंतजार खत्म हो गया है। देश की जमीन पर जल्द ही फिर से यह फर्राटे भरते दिखेंगे। भारत और नामीबिया के बीच बुधवार को करार हुआ, जिसके तहत नामीबिया भारत को आठ चीते देगा। यह नामीबिया की ओर से भारत को उपहार है। इनमें से चार नर और चार मादा चीते होंगे। इन चीतों को अगस्त में ही लाने की तैयारी है। इसके साथ ही दक्षिण अफ्रीका से भी चीतों को लाने की तैयारी है। दोनों देशों के बीच अंतिम दौर की बातचीत भी चल रही है। वन एवं पर्यावरण मंत्रालय के मुताबिक चीतों को लेकर नामीबिया के साथ हुए अंतर्राष्ट्रीय करार एवं वन एवं पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव और नामीबिया की उपराष्ट्रपति सुश्री नांगोलो मुम्बा ने हस्ताक्षर किए हैं। साथ ही दोनों देशों ने वन्य जीवों के संरक्षण को लेकर अपनी प्रतिबद्धता को दोहराया है। दुनिया में चीता या फिर इस श्रेणी के दूसरे वन्य जीवों को एक देश से दूसरे देश में बसाने का संभवतः यह पहला मामला है। यही वजह है कि दुनिया भर के वन्य जीव विशेषज्ञों को भी इस पूरे प्रोजेक्ट पर निगाहें टिकी हुई हैं। फिलहाल नामीबिया से आने वाले इन सभी आठ चीतों को Madhya Pradesh के कूनो पालपुर अभ्यारण्य में रखा जाएगा, जहां इसके संरक्षण के लिए पूरी तैयारियां हो चुकी हैं। नामीबिया के विशेषज्ञों का दल भी सारी तैयारियों को देख चुका है। इसके साथ ही पूरे प्रोजेक्ट को देख रहे NTCA national tiger conservation authority के वरिष्ठ अधिकारियों की माने तो चीते को लाने से जुड़ी सारी तैयारी और औपचारिकताएं पूरी हो चुकी हैं। अगस्त में ही इन्हें लाने की तैयारी चल रही है। सब कुछ ठीक रहा तो अगस्त महीने में नामीबिया से इन्हें लिफ्ट किया जाएगा। चीतों को लाने के लिए एक खास चार्टर प्लेन की बुकिंग भी कराई जा रही है। इसमें वन्य जीव विशेषज्ञों और डॉक्टरों की एक टीम भी रहेगी। इनकी हवाई यात्रा करीब साढ़े आठ से नौ घंटे के बीच की होगी। चीता प्रोजेक्ट के तहत अगले पाँच सालों में 30 से 40 चीते लाए जाएंगे। इसके लिए देश में कूनो पालपुर के अतिरिक्त दूसरे ठिकानों को तैयार करने का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही चीतों के देश में आगमन के लिए कार्यक्रम को भव्य बनाने की भी तैयारी है। नामीबिया से आने के बाद 30 दिन तक ये चीते क्वारंटाइन रहेंगे। प्रोजेक्ट पर काम कर रहे अधिकारियों के मुताबिक नामीबिया से आने वाले चीतों को 30 दिन तक क्वारंटाइन रखा जाएगा। इसके बाद इन्हें धीरे धीरे बड़े बाड़ों में शिफ्ट किया जाएगा। बाद में ही खुले में भी इन्हें छोड़ा जाएगा। इन चीतों को कॉलर आईडी से भी लेस किया जाएगा ताकि इनके मूवमेंट का पता चल सके। इनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए पूरे क्षेत्र को हाई टेक कैमरों से भी लेस किया जाएगा और सुरक्षा का पहरा भी कड़ा होगा। TIME8 Madhya Pradesh के लिए भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं time eight Madhya Pradesh. Time eight Madhya Pradesh आपका अपना चैनल है। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।